जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं। नमस्कार, Capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह में सबसे पहले बात Rahul Gandhi और Congress पर CM योगी के हमले की, दूसरी खबर सपा सांसद से जुड़ी है, तीसरी खबर में बात एक ठग की और आखिर में बात पुलिस के तगड़े एक्शन की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली खबर में बात CM योगी की। CM योगी ने शनिवार को Rahul Gandhi और Congress पर जमकर निशाना साधा। दरअसल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Jammu Kashmir में होने वाले विधानसभा चुनाव पर बोल रहे थे। इसी दौरान योगी ने एक के बाद एक कई सवाल Congress और Rahul Gandhi की नीयत पर उठा दिए। इसके साथ ही योगी ने कश्मीर में आतंकवाद, अलगाववाद, पाकिस्तान की तरफ से होने वाली घुसपैठ को लेकर नेशनल कॉन्फ्रेंस पर निशाना साधा। CM योगी ने कहा कि भारत के मुकुट Jammu Kashmir से अनुच्छेद 370 और 35 खंड ए के साथ ही भाजपा ने Jammu Kashmir में विधानसभा के लिए अपनी ओर से प्रयास शुरू किए हैं। अब चुनाव की तारीख घोषित हो चुकी है। ये Jammu Kashmir के लोगों और लोकतंत्र में आस्था रखने वाले लोगों के लिए है। दुनिया भर के लोगों की निगाह इस चुनाव में लगी हुई है। ऐसे में महत्वपूर्ण चुनाव में इंडी गठबंधन को नेतृत्व करने वाली Congress ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके फिर से अपने राष्ट्र विरोधी मंसूबों को देश के सामने रख दिया है। हाल ही में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपना मैनिफेस्टो जारी किया था, जिसमें अनेक बिंदु हैं जो कि भारत की एकता, अखंडता और राष्ट्र सुरक्षा के प्रति आंशिकित करती हैं। वहीं यूपी के मुख्यमंत्री ने Congress पर निशाना साधते हुए कहा कि Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक गठबंधन पूरे देश की सुरक्षा के लिए सवाल खड़े करता है। CM योगी ने Congress नेता Rahul Gandhi से सवाल पूछते हुए कहा कि क्या Congress नेशनल कॉन्फ्रेंस के Jammu Kashmir के अलग झंडे की घोषणा का समर्थन करती है? क्या Rahul Gandhi और Congress पार्टी धारा 370 और आर्टिकल 35 एक खंड को वापस लाकर Jammu Kashmir को फिर आतंकवाद के युग में ढकेलने के ऐसी के समर्थन की घोषणा करती है? क्या Congress Jammu Kashmir के युवाओं के बदले पाकिस्तान के साथ वार्ता करके फिर अलगाववादी ताकतों का समर्थन करती है? क्या Congress पार्टी और Rahul Gandhi पाकिस्तान के साथ एलओसी ट्रेड शुरू करने के नेशनल कॉन्फ्रेंस के निर्णय से फिर से बॉर्डर पार से आतंकवाद और उसके इकोसिस्टम का पोषण करने का समर्थन करती है? CM योगी ने कहा कि इस गठबंधन से Congress का आरक्षण विरोधी चेहरा भी देश के सामने आ गया है। आपको बता दें कि Congress ने Jammu Kashmir में विधानसभा चुनाव को लेकर नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन किया है। योगी आदित्यनाथ से पहले केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने Congress से कई सवाल पूछे हैं।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। लखनऊ पुलिस ने Mohanlalganj सीट से Samajwadi Party के सांसद RK Chaudhary के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। सपा सांसद के खिलाफ वजीरगंज थाने के दरोगा विनोद कुमार सिंह ने एफआईआर दर्ज की है। भारत बंदी के दिन जुलूस निकालने पर सपा सांसद RK Chaudhary के साथ साथ तरुण रावत और अन्य पर एफआईआर दर्ज हुई है। Samajwadi Party के सांसद RK Chaudhary ने बिना परमिशन के गांधी भवन से परिवर्तन चौक तक जुलूस निकाला था। इस पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। सपा सांसद के खिलाफ बीएनएस एक सौ नवासी खंड एक ई 223 और पुलिस अधिनियम 30 के तहत वजीरगंज थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। इस मामले में दी गई तहरीर के अनुसार बताया गया है कि तरुण रावत पुत्र एमपी रावत निवासी लेखराज मार्ग इंदिरा नगर लखनऊ धारा 21 अगस्त को गांधी भवन प्रेक्षागृह में संविधान मान स्तंभ संगोष्ठी आयोजन शांतिपूर्वक करते हेतु अनुमति मांगी थी, जिसमें करीब 700 व्यक्तियों के शांतिपूर्वक तरीके से भाग लेने की बात कही गई थी। आवेदन में बताया गया था कि उक्त आयोजन में शामिल होने वाले सभी लोग गांधी भवन पर प्रेक्षागृह में स्थित इस ऑडिटोरियम में प्रतिभाग करने के उपरांत अपने गंतव्य को रवाना हो जाएंगे। हालांकि आयोजन के बाद शाम में करीब चार बजकर पंद्रह मिनट पर आयोजनकर्ता तरुण रावत अपने मुख्य अतिथि RK Chaudhary, सांसद Mohanlalganj और अन्य पार्टी यानी कि Samajwadi Party के पदाधिकारियों और संगोष्ठी में सम्मिलित कार्यकर्ताओं करीब 200 से 250 की संख्या में योजनाबद्ध तरीके से गांधी भवन प्रेक्षागृह से निकलकर जुलूस के रूप में नारेबाजी करते हुए हजरतगंज की तरफ प्रस्थान करने लगे। वहीं मौके पर पुलिस बल द्वारा इनको बिना अनुमति के जुलूस निकालने और वर्तमान में पूरे जनपद में लागू धारा एक सौ तिरसठ बीएनएसएस तथा यातायात प्रभावित होने का हवाला देते हुए रोकने की कोशिश की गई। हालांकि ये लोग किसी भी सूरत पर रुकने को तैयार नहीं हुए तथा आदेशों शर्तों का उल्लंघन करते हुए हुड़दंगबाजी, नारेबाजी और यातायात को प्रभावित करते हुए जुलूस को लेकर हजरतगंज की तरफ प्रस्थान करने लगे। अगली खबर में बात एक ठग की, जहां उत्तर प्रदेश के नोएडा में एक युवक खुद को एसडीएम बताकर लोगों से ठगी करता था। ऐसा करके उसने करीब 200 लोगों को इसका शिकार बनाया। आरोपी ठगी करने वाले गिरोह का सरगना है। आरोपी का नाम धीरेन्द्र यादव है। ठगी करने वाला ये गिरोह कुछ खास लोगों को चुनता था। इसके लिए गिरोह यूपी कॉप के ऐप की मदद लेता था। यूपी कॉप ऐप पर अपडेट होने वाली एफआईआर के लोगों को अपनी ठगी के निशाना बनाया करता था। ठगी करने वाला ये गिरोह दिनांक और जिले के साथ साथ थाना डालकर केस से जुड़ी लोगों की जानकारी इकट्ठा कर लेता था। गिरोह का सरगना लोगों से कलेक्टर या फिर पुलिस का बड़ा अधिकारी बनकर बात करता था और उन्हें भरोसा दिलाता था कि जल्द ही केस में प्रोग्रेस होगी। ऐसा करने के लिए वो लोगों से अच्छी खासी रकम भी मांगा करता था। पूछताछ में सामने आया कि आरोपी ने दसवीं तक की पढ़ाई की है। पुलिस की पूछताछ में यह भी सामने आया कि इस गिरोह को वो एक साल से चला रहा था। वहीं ठग की उम्र 24 साल है और वो यूपी कॉप ऐप से ठगी करने के लिए ऐसे मुकदमे वाले लोगों को चुनता था जिसमें सजा का प्रावधान सात साल से कम का हो। वो लोगों को भरोसा दिलाता था कि आरोपियों को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा।
बच्चों की किडनैपिंग के मामले जांच के लिए लोगों से रुपए ट्रांसफर कराता था। पुष्पेंद्र यादव नाम के एक व्यक्ति दूसरे लोगों के नाम पर सिम कार्ड और फोन खरीदता था और उसे ठगी करने के लिए लोगों को कॉल किया करता था। गिरफ्तार हुआ शख्स मध्य प्रदेश से ठगी करने का गिरोह चलाता था। एसीपी दीक्षा सिंह ने मीडिया से बातचीत करने के दौरान कहा कि ठगी करने वाले इस गिरोह की डिमांड का अमाउंट कम होता था, जैसे कि मामले में तीन तो कभी पांच हजार देने की बात कही जाती, इसीलिए लोग उन्हें रुपए दिया करते थे और ठगी होने के बाद भी शिकायत नहीं किया करते थे। पुलिस की पूछताछ में पता चला है कि गिरोह के लोगों ने साइबर से जुड़ी चीजों की अच्छी खासी ट्रेनिंग ली है। इस मामले को लेकर प्रदीप नाम के एक शख्स ने शिकायत दर्ज की थी। प्रदीप के पास कॉल आई थी कि अगर उसने तुरंत रुपए दे दिए तो आरोपी को पकड़ने के लिए पुलिस की गाड़ी एक्टिव हो जाएगी। इसके लिए प्रदीप के पास तीन हजार रुपए की डिमांड की गई थी। आखिरी खबर पुलिस के तगड़े एक्शन की है, जहां कोतवाली फेज टू पुलिस ने मुठभेड़ में महिला से छेड़छाड़ के आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी ऑटो चालक है और अकेली महिला सवारियों को सुनसान इलाके में ले जाकर अश्लील हरकतों को अंजाम दिया करता था। आरोपी के पास से ऑटो, तमंचा और कारतूस बरामद किया गया है। आरोपी बदमाश थाना कन्नौज में मारपीट और अन्य मामलों में भी वांछित चल रहा था। गिरफ्तारी के बाद घायल आरोपी को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। पुलिस का कहना है कि उसकी हालत स्थिर है और उसे जल्द ही न्यायालय में पेश किया जाएगा। पुलिस ने यह भी आश्वासन दिया है कि वो महिलाओं की सुरक्षा के लिए ऐसे अपराधियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करती रहेगी। एडीसीपी सेंट्रल नोएडा के मुताबिक थाना फेज टू में वाहनों की चेकिंग की जा रही थी। इस दौरान कुलसरा की तरफ से आ रहे एक ऑटो को रोकने की कोशिश की गई, लेकिन वो पुलिस को देखकर नहीं रुका और भागने लगा। शक होने पर पुलिस ने ऑटो का पीछा किया तो ऑटो मेन रोड से फूल मंडी सर्विस रोड की ओर भागने लगा। आगे मोड़ पर ऑटो पुलिस से टकरा गया। इसके बाद ऑटो चालक ने उतरकर पुलिस पर फायरिंग कर भागने की कोशिश की। पुलिस की जवाबी फायरिंग में उसके पैर में गोली लगी और वो घायल हो गया। पुलिस ने उसे घायल अवस्था में गिरफ्तार कर इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया है। बदमाश पर आरोप है कि वो ऑटो में अकेली पाकर महिला सवारियों के साथ हथियारों के बल पर छेड़छाड़ और दुष्कर्म करने की कोशिश करता था। जानकारी के मुताबिक महिला की शिकायत पर पुलिस कुलदीप की तलाश कर रही थी, जिसे मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया है। एडीसीपी ने बताया कि कुलदीप के खिलाफ आधा दर्जन से ज्यादा मुकदमे अलग अलग थानों में पहले से दर्ज है। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खबरों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।